सागर धनगर हत्यकान केस में दोस्तों सोनु महाल ने अब नए खुडासे किये हैं आपको बताना चाहेंगे सोनु महाल काला जठेडी के भांचे हैं और काला जठेडी सोनु को अपने बेटे की तरह मानता था और जब से शुशील कुमार ने 66 स्टेडियम में सोनु महाल की पिटाई की थी तब से ही शुशील कुमार और काला जठेडी के बीच में दुश्मनी हो गई थी काला जठेडी उसी दिन से शुशील कुमार को अपना दुश्मन मान बैटा था क्योंकि सोनु उसके बेटे जैसा था अगर कोई बेटे पर हाथ उठाए तो बाप को घुस्ता आना तो ही लाजमी ही है तो आज हम आपको बताएंगे कि सोनु महाल ने इस केस में क्या नया खुलासा किया है सोनु से पूछा गया क्या इस सब विवाद में युक्रेन वाली महिला का कोई विवाद था अजे और तुमारे बीच क्या विवाद था इन सब बातों को लेकर सोनु से खुले तोर पर चड़ सकी गई सोनु ने बताया कि युक्रेन वाली महिला को लेकर कोई विवाद नहीं थोनु ने बताया इस केस में किसी भी महिला को लेकर कोई विवाद नहीं था ना इस touchscreen किसी महिला से कोई संबन था बस हां कोच को लेकर बाचित जरूर होती थी सुशी कुमार को लग रहा था कि उसकी सत्ता खतम हो रही है, धीरे धीरे जो उसकी शान है, शौकत है, वो खत्म होती जा रही है, बाकी पहलवान उसका आदर करना कम कर रहे हैं, शुशील को बस अपनी सत्ता चाहिए थी, दूसरों पे अपना रौक चमाना था, कि उसकी धाक हमेशा दूसरे पहलवानों प रखा था आपको बता दे अजे जब मार्ज के महिने में सोनू के फ्लैट पर पहुंचा था तो उसके फ्लैट पर उस युक्रेन वाली महिला के साथ करी तस्वीर लगी हुई थी आजे ने वह सारी फोटोस अपने मुबाइल से फोटोस लेके वह सब फोटोस शुशिल कुमार को भीजी इस बात की जानकारी सोनू के कुक ने उसको दी कि अजे घर पर आया था और उन्हें तस्वीर लेकर तस्वीर ली हैं और शुशिल को फॉरवड की हैं यह बात सुनकर सोनू महाल गुस्य में लाल हो गया था कि उसकी परसनल तस्वीर उसने शुशिल कुमार को क्य और वो फोटो ली ही क्यों और इसी सबसे घटना की इस विवाद की नीप पड़ी बस यहीं से बाकी साथियों ने भी शुशील को भड़काना शुरू कर दिया कि अब तुम्हारी सत्ता खतम हो रही है कोई तुम्हारी बात नहीं मानना तो मैं वह पहले जसी बात नहीं रही तुम्हारी धाग तुम्हारा रुबाब सब खत्म हो जा रहा है शुशील इन सब बातों में आकर उन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया बता दें दोस्तों शुशील का ये घुस्ता उसका आक्रमेक वहवार ये सब शुशील के सम्मान देश के लिए उसने जो किया पहलव शुशील कुमार के बारे में आपकी क्या राया है हमें चरूर बताएं